Students, how are you? आज हम MSc प्रीवियस Zoology का जो फर्स्ट यूनिट है बायोकेमिस्ट्री पेपर की, वो स्टार्ट कर रहे हैं। ये जो हमारी यूनिट है बेसिकली Proteins और अमाइनो एसिड के ऊपर ही बेस्ड है। तो सबसे पहले हम देखते हैं अमाइनो एसिड्स और जो Proteins हैं उनका इंट्रोडक्शन आज देख लेते हैं। तो इंट्रोडक्शन में हम बात करते हैं Proteins. तो Proteins नाम आपने सुना ही होगा, बचपन से सुनते आ रहे हैं। Proteins क्या होती हैं? Proteins हम जैसे जीव जो होते हैं, ऑर्गेनिजम्स जो हैं, उनकी स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट क्या होती है भाई? सेल। सभी सेल से मिलके बने हैं, मल्टी सेलुलर एनिमल्स जितने भी हैं। और जो सेल होती है मल्टी सेलुलर एनिमल्स की, वो उनकी स्ट्रक्चरल और फंक्शनल दोनों यूनिट, सेल की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट क्या होती है भाई? Proteins होती हैं। कोई सेल है उसके अंदर सबसे ज़्यादा संख्या में अगर कोई चीज़ मिलेगी तो वो क्या मिलेगी? Proteins मिलेगी। ठीक है, जैसे हम हमारी बात करें तो सबसे ज़्यादा संख्या में क्या मिलती हैं? सेल्स मिलती हैं। तो वो हमारी संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई हो गई। इसी तरह सेल में Proteins मिलती हैं। ठीक है, Proteins जो है वो अमाइनो एसिड से मिलके बनती है। तो हम यहाँ पर अमाइनो एसिड के बारे में भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो ट्वेंटी परसेंट ह्यूमन बॉडी जो है वो किससे मिलके बनी है भाई? Protein से मिलके बनी है। Proteins क्या होते हैं? ये लार्ज और कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि किसी भी सेल की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं। ठीक है, ये हमारी बॉडी के structure, function, regulation, body temperature, जितने भी हार्मोन्स होते हैं, जितने भी स्ट्रक्चरल Proteins हैं, सब प्रोटीन से मिलके बने हैं। जितने भी हार्मोन्स हैं, हालांकि कुछ अलग नेचर के भी होते हैं, लेकिन ज़्यादातर हार्मोन्स Proteins नेचर के ही होते हैं। ज़्यादातर Proteins जो हैं वो एंजाइम्स होती हैं। ठीक है, तो हमारी सेल बॉडी में जितने भी ज़्यादातर एंजाइम्स जो हैं वो किससे मिलके बने हैं? Proteins से मिलके बने हैं। तो समझ में आ गया होगा Proteins किससे मिलके बनी है भाई? अमाइनो एसिड से मिलके बनी है। अमाइनो एसिड क्या होते हैं? अमाइनो एसिड देख लेते हैं। अमाइनो एसिड एक मोनोमर यूनिट होती है किसकी? Proteins की। इसमें इसकी संरचना की बात करें तो यहाँ पर एक इनमें किरेल कार्बन होता है और उसके चारों तरफ चार फंक्शनल ग्रुप होते हैं, जहाँ पर एक तरफ तो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है, एक तरफ अमाइनो ग्रुप अटैच होता है, एक तरफ हाइड्रोजन अटैच होता है, बीच में अल्फा कार्बन जो कि किरेल कार्बन भी बोलते हैं, और साइड में एक होता है आर ग्रुप जिसको हम साइड चेन भी बोलते हैं, ठीक है। ये सभी अमाइनो एसिड जो है हमारे ही बॉडी में हम बात करें तो 20 प्रकार के अमाइनो एसिड पाए जाते हैं। तो सभी प्रकार के अमाइनो एसिड में साइड चेन जो होती है ये वेरी करती है, ठीक है, वेरीज। जबकि ये तीन जो ग्रुप हैं ये सभी अमाइनो एसिड में कॉमन होते हैं। ये सभी जितने भी 20 अमाइनो एसिड है ये सब में सेम मिलेंगे। आर जो साइड चेन है वो चेंज होती रहती है, उसके आधार पर ही उस अमाइनो एसिड का नाम रखा गया है, ठीक है। तो एक अल्फा कार्बन होता है जिसके चारों तरफ अलग-अलग फंक्शनल ग्रुप अटैच होते हैं। एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है जिसको हम सी पार्ट इसका वो पोर्शन बोलते हैं। एक अमाइनो ग्रुप होता है जिसको हम एन पोर्शन बोलते हैं, एन टर्मिनल बोलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये अमाइनो एसिड की स्ट्रक्चर होती है। क्लासिफिकेशन देखें तो आ, ये दो तरह के होते हैं, एक तो हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड और एक hydrophilic amino acid. Hydrophobic amino acid वो अमाइनो एसिड होते हैं जो कि पानी के अंदर अगर इनको हम रखते हैं तो ये पानी से दूर भगते हैं, मीन्स पानी से ये बॉन्ड नहीं बना पाते हैं, पानी से थोड़ा दूर भगने की कोशिश करते हैं और पानी में रखने पर ये आपस में ही इकट्ठे हो जाते हैं। तो इस तरह के जो अमाइनो एसिड है उनको हम बोलेंगे हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड। दूसरे जो अमाइनो एसिड है हाइड्रोफिलिक, ये पानी के साथ बॉन्ड बना लेते हैं या फिर हम इनको ये कह सकते हैं ये पानी में सोल्यूबल भी होते हैं, ठीक है। तो हाइड्रोफोबिक अमाइनो एसिड दो तरह के होते हैं, जहाँ पर आर एल्किल ग्रुप हो तो ये सारे जितने भी हैं आर एल्किल ग्रुप वाले हैं, और एरोमेटिक एल्किल आर ग्रुप है उन वो है फिनाइल एलानिन और ट्रिप्टोफान। ये दो अमाइनो एसिड ऐसे हैं हाइड्रोफोबिक में जिनमें आर एरोमेटिक साइड चेन जो है वो कैसी है, एरोमेटिक होती है, ठीक है। हाइड्रोफिलिक अमाइनो एसिड्स की बात करें तो ये तीन प्रकार के हों, इनको हम पोलर भी बोलते हैं, ठीक है। ये तीन प्रकार के होंगे, न्यूट्रल, एसिडिक और बेसिक। तो न्यूट्रल ये हैं जितने भी यहाँ पे लिखे हुए हैं। एसिडिक में दो आएंगे, ग्लूटामिक एसिड और एस्पार्टिक एसिड। और बेसिक मीन्स यहाँ पर इनमें कैसा चार्ज है, प्लस। एसिडिक है तो कैसा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है इन पे, ठीक है। लाइसिन, हिस्टिडीन और आर्जिनिन न्यूट्रल है, इन पे कोई ऐसा चार्ज नहीं होता है, न्यूट्रल होते हैं ये। तो ये इनका क्लासिफिकेशन होता है।
और डाइट के आधार पे हम बात करें तो अमाइनो एसिड दो प्रकार के होते हैं, असेंशियल और नॉन असेंशियल। असेंशियल वो हैं जो हमें हमारे बॉडी के आवश्यक कार्य के लिए बाहर डाइट में भी हमें चाहिए, जबकि नॉन एसेंशियल वो है जो कि हमारी बॉडी खुद भी बना सकती है, डाइट में अगर वो ना हो तो को काम चल सकता है। तो असेंशियल यहाँ पे याद रखने वाले हैं ये सारे जो हैं, histidine, isoleucine, leucine, methionine, phenyl alanine, threonine, tryptophan और वैलिन। ये जो अमाइनो एसिड है ये कैसे होते हैं भाई? असेंशियल अमाइनो एसिड, ये जो आठ है, ठीक है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट पेप्टाइड बॉन्ड्स। तो जितने भी अमाइनो एसिड्स हैं ये आपस में जुड़ के एक बॉन्ड बनाते हैं जिसको हम पेप्टाइड बॉन्ड बोलते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर ये दो अमाइनो एसिड यहाँ पे दिखाया गया है, ये वन है और ये टू है। वन वाले का जो सी, जहाँ पर सी टर्मिनल है और टू वाले का एन टर्मिनल जो है, ये आपस में क्या बनाएंगे भाई? बॉन्ड बनाएंगे। ओके, तो यहाँ पर एक एच टू ओ रिलीज हो जाता है। तो यहाँ पर सी ओ और एन और एच ये आपस में बॉन्ड बना लेते हैं। इस बॉन्ड को ही हम क्या बोलते हैं? पेप्टाइड बॉन्ड बोलते हैं। यहाँ पर एक अमाइनो एसिड का एन टर्मिनल और दूसरे अमाइनो एसिड का सी टर्मिनल आपस में वाटर के निष्कासन के बाद, वाटर रिलीज हो जाने के बाद में आपस में बॉन्ड बना लेते हैं, उसे हम पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं। इस पेप्टाइड बॉन्ड के द्वारा अमाइनो एसिड आपस में जुड़ के प्रोटीन का निर्माण करते हैं। तो Proteins जो हैं जो कि ऐसे इस तरह से जुड़ती जाती हैं और अमाइनो एसिड आपस में जुड़ते जाते हैं और Proteins का निर्माण करते हैं। तो Proteins मिलके आपस में जो सॉरी अमाइनो एसिड आपस में मिलके Proteins बना रहे हैं। तो Proteins अब किस प्रकार से बनती हैं, क्या उनकी संरचना होती है, वो देखते हैं। तो सबसे पहले एक अमाइनो एसिड आपस में जुड़ जुड़ के एक के बाद एक एक पॉलीपेप्टाइड चेन बना लेते हैं, जिसको हम Proteins की प्राइमरी स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। जहाँ पर देखो यहाँ पे अमाइनो एसिड एक दो तीन चार ये आपस में पेप्टाइड बॉन्ड के द्वारा जुड़े हुए होते हैं। अब ये जो चेन है इसको हम पोली बोलेंगे क्या? Polypeptide chain. अब पॉलीपेप्टाइड चेन जो है ये आपस में दो तरह फोल्ड होके खुद से हाइड्रोजन बॉन्ड बनाकर दो तरह की संरचना बना सकती है। क्या? एक तो ये इस तरह से अल्फा हेलिक्स बना सकती है और दूसरी ये इस तरह से शीट बना सकती है, इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे कि ये जो सीट है, जैसे ये इधर है, ये इधर जा रही है, ये तो किस प्रकार की शीट हो गई? एंटी पैरेलल शीट, मतलब एक इधर जा रहा है, एक इधर जा रहा है। और जैसे कि आ, <clears throat> हम बात करें यहाँ पर इस वाले की और इस वाले की, ये दोनों एक ही डायरेक्शन में होते हैं तो इसको हम क्या बोलेंगे, पैरेलल शीट्स बोलेंगे। तो इस प्रकार ये दो शीट्स बना लेते हैं और ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर होती हैं Proteins की दोनों। अब जब बीटा शीट और अल्फा हेलिक्स दोनों प्रकार की संरचनाएं आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड बना लें तो वो प्रोटीन की टर्सरी स्ट्रक्चर हो जाती है। और अगर एक से ज़्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन आपस में जुड़े, यहाँ पर देखो एक यहाँ टर्सरी तक सिर्फ सिंगल पॉलीपेप्टाइड चेन में ही आपस में इंटरेक्शन हो रहा है, जबकि यहाँ पर क्वाटरनरी स्ट्रक्चर में पॉलीपेप्टाइड चेन्स दो होती हैं, यहाँ पर एक, ये दूसरी, ये दूसरी चेन, दो चेन आपस में बॉन्ड्स बनाए। बॉन्ड्स कुछ भी हो सकते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड हो सकते हैं, डाइसल्फाइड बॉन्ड हो सकते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड हो सकते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड हो सकते हैं, किसी भी प्रकार के बॉन्ड आपस में बनाए तो वो संरचना प्रोटीन की क्वाटरनरी संरचना होती है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पर डिस्कस करी। तो Amino acids आपस में मिलके क्या बना रहे हैं, जुड़ के Proteins बना रहे हैं। अब प्रोटीन जो है ये फोल्ड होते हैं। फोल्डिंग हमने देख ली कि चार प्रकार की संरचनाएं बनती हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी। अब ये जो Proteins की जो स्ट्रक्चर बनी, ये थ्री डी स्ट्रक्चर होती है Proteins की। अब ये थ्री डी स्ट्रक्चर जो है ये एक फंक्शनल प्रोटीन का निर्माण करते हैं। अब जितने भी सेल के अंदर, कोशिका के अंदर कार्य होते हैं, इस फंक्शनल प्रोटीन के द्वारा किए जाते हैं। नेचुरल नेचुरल प्रोटीन ये कहलाती है। अगर इस प्रोटीन की संरचना में हम कुछ छेड़ कर दें, इसको बदल दें, तो वो क्या हो जाएगी, डीनेचर हो जाएगी। तो डीनेचर जैसे हम टेम्परेचर के बेस पे कर सकते हैं, ज़्यादा टेम्परेचर कर दिया तो डीनेचर हो जाएगी। किसी डिटर्जेंट से अगर उसको ट्रीट किया जाए तो Proteins क्या हो जाती हैं, डीनेचर हो जाती हैं। कुछ एंजाइम्स के द्वारा भी Proteins क्या कर दी जाती हैं, डीनेचर कर दी जाती हैं। तो उनकी संरचना में छेड़छाड़ करने पर प्रोटीन अपना जो नॉर्मल काम है वो बंद कर देती है, उसी को ही प्रोटीन डीनेचुरेशन कहते हैं। तो आज हमने प्रोटीन और अमाइनो एसिड का जो इंट्रोडक्शन देखा है, अब हम एक के बाद एक एक टॉपिक डिस्कस करेंगे। Thank you.